नमस्कार, आप देख रहे हैं JANBHAWANA TIMES, आपके साथ मैं हूं अंकिता। सड़क हादसे में बाल बाल बचे स्टार क्रिकेटर ऋषभ पंत की सर्जरी को लेकर बड़ी खबर सामने आई है। ऋषभ पंत के घुटने का ऑपरेशन सफलतापूर्वक संपन्न हुआ। फिलहाल उन्हें मेडिकल टीम की निगरानी में रखा गया है और वो काफी तेजी से रिकवर कर रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुंबई के कोकिलाबेन धीरूभाई अंबानी हॉस्पिटल में पंत का ऑपरेशन किया गया था। डॉक्टर दीनशा पारदीवाला ने पंत का ऑपरेशन किया। इससे पहले पंत का इलाज देहरादून मैक्स हॉस्पिटल में चल रहा था। यहां वो 4 जनवरी 2023 तक रहे और फिर उन्हें एयरलिफ्ट कर मुंबई ले जाया गया, जहां से शनिवार 7 जनवरी को उनके घुटने के ऑपरेशन के पूरे होने की जानकारी सामने आई। बीसीसीआई ने 4 जनवरी को जानकारी दी थी कि पंत को एयरलिफ्ट कर मुंबई के कोकिलाबेन धीरूभाई अंबानी में भर्ती किया जाएगा, जहां शुक्रवार 6 जनवरी को पंत के घुटने का सफल ऑपरेशन संपन्न हुआ। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक शुक्रवार को कुछ प्रारंभिक स्वास्थ्य चेकअप के बाद पंत की सर्जरी की गई और सुबह करीब साढ़े दस बजे डॉक्टर परदीवाला और उनकी टीम ने पंत का ऑपरेशन किया, जो करीब 2 से 3 घंटे तक चला। पंत की हेल्थ अपडेट अस्पताल की जगह बीसीसीआई जारी करेगा। भारत के विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत 30 दिसंबर 2022 की सुबह एक भीषण रोड एक्सीडेंट का शिकार हुए थे। पंत दिल्ली से रुड़की जा रहे थे, तभी उनका एक्सीडेंट हो गया था। इस हादसे के बाद उनके घुटने, सिर और पीठ में काफी गंभीर चोट आई थी। पंत का फिलहाल ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ फरवरी मार्च में होने वाली बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी और उसके बाद भारतीय टी ट्वेंटी लीग आईपीएल के सोलहवें संस्करण में खेलना मुश्किल है। बीसीसीआई द्वारा उनके इलाज का पूरा ध्यान रखा जा रहा है। उम्मीद करते हैं कि इस साल अक्टूबर नवंबर में होने वाले वनडे वर्ल्ड कप से पहले ऋषभ पंत पूरी तरह से ठीक हो जाएं। निश्चित ही टीम मैनेजमेंट और बोर्ड की भी इसी बात पर नजर रहेगी। तो वहीं फैंस भी उनके जल्द ठीक होने की कामना कर रहे हैं। इस खबर पर आपकी क्या राय है जरूर बताइए। जुड़े रहिए JANBHAWANA TIMES के साथ। नमस्कार।